So hello traders, welcome to cpr trading YouTube channel. चलिए आज हम लोग देखने वाले हैं कि कल के दिन Nifty Bank Nifty कैसे परफॉर्म कर सकता है और उससे पहले मैं देखने वाला हूं कि आज Nifty Bank Nifty कैसे परफॉर्म किया। तो आज के दिन अगर मैं Nifty का चार्ट यहाँ पे ओपन करता हूँ और आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ कि मार्केट कहीं ना कहीं इधर क्लोज हुआ था और मार्केट आज के दिन गैप अप ओपन हुआ। गैप अप ओपन होने के बाद मार्केट ने एक हाई लगाया। उसके जब मार्केट नीचे आता तो CPR पे, एग्जैक्ट CPR पे मार्केट को सपोर्ट मिलता है और मार्केट यहाँ से फिर से सेकेंड हाई बनाता है, ठीक है। उसके बाद मार्केट जब डेलो को ब्रेक करता है और CPR को ब्रेक डाउन कर देता है तो अच्छा से यहाँ से एक फास्ट मूव आपको मिलता है पुट की तरफ। पुट की तरफ जो भी ट्रेड यहाँ पे किए होंगे उनको बहुत अच्छा एक फास्ट मूव यहाँ पे मिला होगा। जब मार्केट नीचे आता है तो नीचे आकर फिर क्या करता है, ये एक एन पैटर्न बनाकर ऊपर जाने की कोशिश करता है। लेकिन क्या होता है कि मार्केट CPR के जब नीचे आता है तो मार्केट क्या माना जाता है कि मार्केट नेगेटिव हो चुका है। तो फिर से जब मार्केट यहाँ पे एक एम पैटर्न बनाता है, थोड़ा सा आपको यहाँ पे प्रॉफिट देता है, फिर मार्केट वन साइड ऊपर जाता है। अब यहाँ पर जब मार्केट जाता है इस पोजीशन में तो आपको कितना कंफर्मेशन मिला था पुट लेने के लिए, आप वो देखो। पहले अगर आप यहाँ पे चैनल देखोगे तो यहाँ पे मार्केट एक चैनल बनाता है, चैनल का ब्रेकडाउन हुआ, फर्स्ट कंफर्मेशन आपको मिला। सेकंड CPR से मार्केट रिजेक्शन लेता है, सेकंड कंफर्मेशन। थर्ड यहाँ पे इनसाइड कैंडल मार्केट बना है, इनसाइड कैंडल का ब्रेकआउट, मतलब तीन तीन कंफर्मेशन मार्केट में आपको मिल रहा है। फोर्थ कंफर्मेशन की जब भी मार्केट एक ऊपर जा रहा है तो लास्ट स्विंग ब्रेक होगा, मार्केट यहाँ से नेगेटिव बनेगा। ये मार्केट में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे मार्केट का लास्ट स्विंग भी ब्रेक हो रहा और यहाँ से मार्केट नेगेटिव हो रहा। तो आप यहाँ पे इनसाइड कैंडल के बाद, CPR रिजेक्शन के बाद या फिर चैनल ब्रेकडाउन के बाद कहीं पे भी आप, आप एंट्री करते तो इतना बड़ा पॉइंट आप मार्केट में बुक कर सकते थे। और जब ये CPR से रिजेक्शन ले रहा था उसी वक्त अगर आप देखोगे तो Nifty को देख के अगर आप बैंक Nifty में भी ट्रेड करते तो उसमें भी आप अच्छा खासा प्रॉफिट कर सकते थे। कैसे कर सकते थे, आप यहाँ अगर देखोगे तो यहाँ पे क्या हुआ है, डे हाई पे आपको इनगल्फिंग कैंडल मिला है, ठीक है। मार्केट डे हाई पे आपको एक इनगल्फिंग कैंडल दिया और यहाँ पे मार्केट एक चैनल बनाया था। तो आप या तो इनगल्फिंग पे प्रॉफिट किया होगे या तो स्विंग लो के ऊपर या तो इस चैनल का ब्रेकडाउन पे, कहीं पे भी आप पीक की तरफ एंट्री करते तो आपको आराम से CPR तक का प्रॉफिट यहाँ पे मिल जाता, ठीक है। यहाँ पे आप आराम से प्रॉफिट कर लेते। तो हमने भी आज के दिन प्रॉफिट किया और हमने 170 प्लस पॉइंट का प्रॉफिट किया। कहाँ पे किया, कैसे किया, वो थोड़ा आपको मैं दिखाता हूँ। मैं चलता हूँ ग्रुप के ऊपर। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो हमने 180 प्लस पॉइंट यहाँ आज के दिन मार्केट में कैप्चर किया। सुबह सुबह हमारा एक एसएल भी हिट हुआ था, ठीक है। फर्स्ट ट्रेड में यहाँ जो आप देख रहे हो इसमें हमारा एसएल भी गया था, लेकिन एसएल जो हमारा जाएगा ना वो हमेशा 20 पॉइंट का एसएल जाएगा। तो एसएल हमारा हमेशा छोटा रहता है। यहाँ पे अगर आप देखोगे हमने इंटर किया था कि 230 पे, हमारा एसएल कितना था 210। यहाँ पे एसएल हिट हुआ, यहाँ पे ट्रिगर एसएल हो चुका है, ठीक है। उसके बाद मैंने री एंट्री यहाँ पे करवाया और एंट्री करने के बाद मार्केट बहुत अच्छा खासा पॉइंट फिर मार्केट ने दिया, ठीक है। 230 से मार्केट ने कहाँ तक हाई लगाया, 276 तक। उसके बाद जो आप देख रहे हो उसके नीचे कि मार्केट 65 पे मैंने बाई दिया है। ये, ये भी जो मार्केट में मैं 65 पे बाई दिया था ये कम से कम 150 से 200 तक गया था।
ठीक है। उसके बाद मैं थर्ड कॉल दिया था फिर से पुट की तरफ ही, तो जो मैं थर्ड कॉल दिया था यहाँ पे आप देख रहे हो वो कहाँ गया है, 110 पे हमने एंट्री करवाया था और वो 240 तक गया था। तो अगर आपको भी हमारे साथ ट्रेडिंग करना है, अगर आपको भी हमारे साथ टेलीग्राम में कॉल लेना है या फिर CPR का आपको कोर्स चाहिए, एडवांस CPR का इंडिकेटर चाहिए, तो आप हमारे साथ ज्वाइन कर सकते हो। एक टाइम का फ़ी रहेगा और लाइफ टाइम मेंबरशिप आपको इसमें दिया जाएगा। चलिए अब फिर से मैं चार्ट के ऊपर चलता हूँ और देखने की कोशिश करता हूँ कि कल Nifty Bank Nifty क्या काम कर सकता है। तो सबसे पहले मैं हायर टाइम फ्रेम पे बैंक निफ्टी को देखना चाहूँ। तो जैसे आपको याद होगा कल के दिन मैं बताया था कि अगर आप वन साइड मोमेंटम देख रहे हो तो अब यहाँ पे दो ही केस हो सकता है, सॉरी तीन केस हो सकता है। फर्स्ट केस ये होगा या तो ट्वेंटी मूविंग एवरेज कैंडल के पास जाता है। सेकेंड केस ये होगा बी केस, बी केस में ये होगा या तो कैंडल आता है ट्वेंटी एस में के पास। सी केस क्या होगा कि कैंडल भी नीचे आता है और मूविंग एवरेज भी ऊपर जाता है। तो तीन केस यहाँ पे आपको देखने को मिल सकता है। अब फर्स्ट केस मैं बताता हूँ कि अगर आ, जो मूविंग एवरेज है वो कैंडल के पास जाएगा, तो मूविंग एवरेज अगर कैंडल के पास जाता है तो यहाँ पे मार्केट टाइम पास करेगा, ठीक है। मार्केट जैसे आज थोड़ा साइडवे रहा, वैसे मार्केट थोड़ा साइडवे टू नेगेटिव मार्केट यहाँ पे रहेगा, तभी ये धीरे धीरे करके ऊपर आएगा। सेकेंड केस में क्या होगा, बी केस में कि कैंडल इसके पास आएगा तो बड़ा फॉल आपको यहाँ देखने मिलेगा, may be inside inside candle का ब्रेकडाउन मिले या फिर प्रीवियस डे हाई का ब्रेकडाउन, प्रीवियस डे लो का ब्रेकडाउन मिले। उसके बाद आपको यहाँ पे शार्प फॉल देखने को मिलेगा। तो क्या होगा, ट्वेंटी एस में इसको अट्रैक्ट करेगा। थर्ड केस क्या होगा कि कैंडल भी नीचे आएगा, मूविंग एवरेज ऊपर जाएगा, मतलब मार्केट भी नीचे गिर रहा है और यहाँ पे जो ट्वेंटी एस में है वो कैंडल को अट्रैक्ट भी कर रहा है। इस हिसाब से आपको तीन केस देखने को यहाँ पे मिल सकता है। अब मैं चलता हूँ वन आवर के टाइम फ्रेम पे और वहाँ पे देखने की कोशिश करता हूँ। तो वन आवर के टाइम फ्रेम में मैंने यहाँ पे वीकली CPR लगाया। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे क्या एग्जैक्ट वीकली CPR पे यहाँ पे और ट्वेंटी एस में पर आपको मार्केट ने बाई दिया था, ठीक है। मार्केट गैप अप ओपन होता है यहाँ पे, एक एग्जैक्ट यहाँ पे रिवर्सल लगाता है। उसके बाद अभी तक मार्केट नीचे आया नहीं है, तब से जब से मार्केट ऊपर गया तब से मार्केट ऊपर ही यहाँ पे ट्रेड करते हुए आपको दिख रहा। अब यहाँ पे क्या हो सकता है, अगर आप देखोगे तो मार्केट क्या किया, आज भी नीचे आने की कोशिश की, लेकिन ट्वेंटी एस में कहीं ना कहीं से सपोर्ट किया और मार्केट ऊपर चली। तो यहाँ पे अब तीन केस हमारे सामने आते हैं, फ्लैट, गैप अप और गैप डाउन का, ठीक है। तो सबसे पहले मैं अगर वन आवर का टाइम फ्रेम में जहाँ मैं लगाया हूँ वीकली CPR, वहाँ मुझे क्या समझ में आ रहा कि ये जो है ये क्या है, प्रीवियस वीक हाई, ये जो लाइन है ये क्या है, प्रीवियस वीक हाई। जब प्रीवियस वीक हाई से मार्केट नीचे आएगा तो लास्ट इसके बाद सपोर्ट रहेगा ट्वेंटी एस में, अगर ट्वेंटी एस में सपोर्ट ब्रेक करेगा तो फिर से मार्केट में आपको forty nine thousand, forty one thousand nine hundred का आपको लेवल मार्केट में दिख सकता है। उसके बाद मैं चलता हूँ one one sorry five minute का टाइम फ्रेम में, और यहाँ पे मैं टुमारो CPR लगा कर देखता हूँ। मैं यहाँ पर डेली CPR लगा लेता हूँ।
यहाँ पे मैं डेली CPR लगा लिया और मैं एसएमए के हिसाब से भी आपको थोड़ा बता देता हूँ ताकि आप थोड़ा कंफर्म ज़्यादा रहो मार्केट में और क्या क्या हो सकता है। ठीक है, इसमें बताऊँगा सबसे पहले कि अगर मार्केट कल के दिन फ्लैट ओपन होगा तो क्या हो सकता है। अगर मार्केट कल के दिन फ्लैट ओपन होगा तो आपको यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन दिख रहा है, ठीक है। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है, ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट लेता है, CPR से रिजेक्शन लेकर कोई भी नेगेटिव कैंडल बनता है, यहाँ पे आपका पुट बाइंग होगा, एसएल होगा आपका ट्वेंटी पॉइंट का, टारगेट आपको पहला ये मिलेगा प्रीवियस डे लो और आपको यहाँ पे टारगेट मिलेगा टू हंड्रेड एस में, ठीक है, आपका टी वन होगा। और इसके नीचे कोई कैंडल क्लोज करता है तो फिर यहाँ से और बड़ा टारगेट आपको देखने को पुट की तरफ मिल सकता है। अब कि मार्केट अगर फ्लैट तो ओपन हो रहा, यहाँ पे मार्केट फ्लैट ओपन हो रहा, लेकिन क्या होगा कि अगर ये CPR के ऊपर क्लोज कर देता है, पाँच मिनट कैंडल, दस मिनट कैंडल जो भी हो CPR के ऊपर क्लोज कर देता है, तो वहाँ पे हमें क्या देखना होगा। एग्जाम्पल समझो कि अगर CPR के ऊपर ब्रेक करता है और ये नीचे से ऐसे मूव करता है ट्वेंटी एस में और फिफ्टी एस में इसको ऐसे नीचे क्रॉस ओवर करता है, तो क्या होगा, ये थोड़ा ऊपर जाने की कोशिश करेगा। तो जो भी डे हाई के बाद आप कॉल बाई करोगे, ठीक है, डे हाई ब्रेकडाउन ब्रेकआउट के बाद, मतलब मार्केट ऊपर जा रहा है, पहले अगर ये डे हाई हाई है तो यहाँ पे आप सी बाई करोगे। फिर आप सी बाई कब करोगे, जब मार्केट डिप लगाएगा तो डिप के पास कोई भी बुलिश कैंडल मिलेगा, यहाँ पे आप सी बाई करोगे, या फिर ट्वेंटी एस में का सपोर्ट जहाँ मार्केट को मिलेगा वहाँ पे आप सी बाई करोगे। दोनों के समझ में आपको आ गया। अब मैं बात करता हूँ कि अगर मार्केट कल के दिन गैप अप ओपन होता है, आपको जैसे पता है कि मार्केट जब भी इस लेवल में जाने की कोशिश कर रहा तो मार्केट को एक रिजेक्शन शो हो रहा, तो ये आपके लिए हो जाएगा प्रीवियस डे हाई, ये हो जाएगा आर वन. अगर मार्केट बड़ा गैप अप ओपन होता है previous day high R one के पास, कोई भी नेगेटिव कैंडल मिलेगा आपको, बिना सोचे हुए आपको पुट बाई करना है, तुरंत आपको स्काल्प करना है जहाँ तक भी आपको पॉइंट मिले, ठीक है। पुट की तरफ स्काल्प करो, प्रॉफिट बुक करो सुबह का, उसके बाद मार्केट से निकलने की कोशिश करो। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको ये चीज़ देखना है कि जब मार्केट थर्ड कंडीशन होगा, जब मार्केट गैप डाउन ओपन होगा तो क्या होगा। मैं ट्रेंड लाइन जैसे आपको बताया, अब मान लीजिए गैप डाउन ओपन होता है और यहाँ पे एग्जैक्ट ओपन हो जाता है टू हंड्रेड एस के पास, तो अगर मार्केट 200 मूविंग एवरेज के पास अगर ओपन होता है और कोई भी बुलिश कैंडल बनता है, कोई भी यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनता है, उस कैंडल का लो आपका एसएल होगा, टारगेट आपका क्या होगा, CPR आपका टारगेट होगा। तो तीनों को इसमें बता दिया हूँ, गैप, फ्लैट और गैप अप और गैप डाउन मैं बता चुका हूँ कहाँ पे आपको कैसे ट्रेड करना है। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो लाइक कर दें, चैनल सब्सक्राइब कर दें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.